दोस्तो आपने बॉल्यूट की फिल्में तो देखे ही होंगे और आप सभी ने डिपका पादुकोन, प्रियंका चोप्रा, आल्या भट, केरा अरवानी, अनुस्का सर्मा, उर्वसी रोटेला और कहीना कपूर जैसे एक्टेस को तो आप जानते ही होंगे मगर क्या आप जानते हैं इनमें से सबसे खुबसरत अक्टेस कोन है क्या आप जानते हैं बॉल्यूट की सबसे खुबसरत अक्टेस कोन है अगर आप नहीं जानते हैं तो इसलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बॉल्यूट की 10 सबसे खुबसरत अक्टेस के बारे में तो इसे लिए जानते हैं नमबर टेन कंगना रनोट कंगना रनोट मॉलूट की सबसे खुब से टैक्टिस में कसमे नमबर पराती है कंगना रनोट का जम 23 मार्च 1987 को हुआ था कंगना रनोट को तीन बार राष्टे फिल्म कुष्कार और चार बार फिल्म फेर पुष्कार भी मिल चुका है कंगना रनोट को पाच बार फोर्प्स इंडिया की टॉप हंडर्ड सेलिब्रिटीस की लिष्ट में जगा मिल चुकी है साल 2014 में रिलीज हुई फिल्म क्यून ने उनकी जबदस्ट एक्टिंग के लिए उन्हें बॉल्यूड की क्यून भी कहा जाता है कंगना को साल 2019 में उनकी फिल्म मनिक अनिका और पंगा के लिए स्वासेष्ट अभिनेत्री का सरसटोवा राष्ट्य पुष्कार से समानित किया गया था नमबर नाइम अनुष्का सर्मा अनुष्का सर्मा बॉलूड की सबसे खुबसे टैक्टिस में नौमे नमबर पराती है अनुष्का सर्मा का जब एक मैं 1988 को हुआ था अनुष्का की शुरुबाती पढ़ाई आर्मी स्कूल से हुई और इसके बाद उन्होंने माउंट कैर्मल कॉलेज बैंगलोर से कला में सनातक की डिगरी प्राप्ट की अनुष्का सर्मा ने अपने कैरियर की शुरुबात सारु खान के साथ रब ने बना दी जोरी फिल्म से की थी इसके बाद उनकी फिल्म बदमास कंपनी बैंड बाज़ा बारात में भी उने दर्सबों ने काफी पसंद किया अनुष्का अब तक कई फिल्मों में काम कर चुकी है उनकी प्रमुख फिल्मों में पीके, जब्ता कहजान, इनेस्टेन, सुल्तान, सुई धागा, संजू और एदिल है मुझकिल ये सब है और हाल ही में अनुष्का सर्मा ने लीप से जरी करवाई थी जिसे लेकर ये काफी चर्चा में भी रही है अनुष्का ने साल 2017 में भारते किर्के टीम के कप्टान रह चुके बिराट कोली से साधिकी है अनुष्का और बिराट की एक बेटी भी है जिसका नाम वामिका है नमबर एट में जाने से पहले अगर आप ऐसे ही नौलिजबल और इन्फॉर्मिटी वीडियोस देखना चाहते है तो मारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और वेल आइकोन को दबाना न न भूले नमबर एट स्रद्दा कपूर सद्दा कपूर ने अपने कैरियर की सुरबात 2010 की फिल्म तीन पट्टी के छोटे से रोल से की थी इसके बाद इन्होंने साल 2011 की फिल्म लौक अदा इंड में प्रमुक भूमिका निवाई थी इसके बाद साल 2013 में आजकी टू से बॉल्यूड में अपनी पहजान बनाई इसके बाद उन्होंने हैदर, एक विलन, हाफ गल्फरेंड, शिछोडे और साहुज जैसी कई फिल्में की है वो हिंदी सिनेमा की सबसे प्यारी और सबसे खुबसे टैक्टिस में सेख मानी जाती है करीना कपूर, करीना कपूर बॉल्यूड की सबसे खुबसे टैक्टिस में साथ में नंबर पराती है कईना कपूर का जन 21 सितंबर 1990 में हुआ था उनके पिता का नाम रंदीर कपूर है और मा का नाम बभीता है कईना ने जमनाबाई नर्सी स्कूल मुंबई और विलहम गर्स स्कूल देरादूर से पढ़ाई की है इसके बाद उन्होंने मिटाबाई कॉलेज बिले पाल ने मुंबई से कमर्स की दो साल की डिग्री ली कईना कपूर ने अपने से दस साल उम्र में बड़े मशूर अभिनेता सैफ अलिखान से साधी की है सैफ और कईना का एक बेटा भी है जिसका नाम तैमूर है नमबर 6 सारा अलिखान सारा अलिखान बॉल्यूट की सबसे कुप्सरत एक्टेस में छड़े नमबर पढ़ाती है सारा अलिखान अम्रिता सिंग और सैफ अलिखान की बेटी है सारा अलिखान का जन 12 अगस्ट 95 में कोवा था सारा अली खान ने अपनी पढ़ाई कोलंबिया युनिवर्सिटी नियुवर्क से पूरी की है सारा की बॉलिविट फिल्मों की शुरुबात केदाननाथ फिल्म से हुई थी इस फिल्म में सारा के अपोजीट सुसान सिंग राजपूत नजर आया थे सारा को इस फिल्म के लिए बेस्ट फिमेल डेब्यू फिल्म फ्रेयर के अवार्ड से नवाज़ा गया है इसके बाद सारा रंबीर सिंग के साथ फिल्म सिंबा में अमिने किया था सारा की खाली में रिलीज हुई फिल्म लोव आजगल है नमबर फाइब प्रेंका चोप्रा प्रेंका चोप्रा बॉलिवुड की सबसे खुबसे टैक्डिस में बाच्वे नमबर पढ़ाती है प्रेंका चोपरा अपनी खुबसूर्ती और टालेन के दम पर आज प्रेंका चोपरा ना सिर्फ बॉलिवुड में बलकी खॉलिवुड में भी जानी मानी अभिनेतरी है देसी गल प्रेंका चोपरा साल 2000 में मिस वल्ल का किताब जीप चुकी है प्रेंका चोपरा का जन 18 जुलाई उने से 82 को बिहार के जमसेत पूर में हुआ था प्रेंका चोपरा ने साल 2002 में बॉक्स ओपिस पर अच्छा कुमार के साथ सूपर इट फिल्म अंदाज से अपनी अभिनाई की शुरुबात की उन्हें बॉलूट की सबसे अमीर अभिनेत्रियों में से एक के रूप में भी जाना जाता है उन्होंने बर्फी, डॉल, अगनी पत और मैरी कॉम जैसी फिल्मों में दमदार अक्टिंग किया है नमबर फोर उर्वसी डॉटेला उर्वसी डॉटेला बॉलूट की सबसे खुपसियों टैक्टिस में चरथे नमबर पराती है उर्वसी डॉटेला बॉलूट की सबसे होड भारतियों मोडल और अभिनेत्रियों में से एक है उर्वसी डॉटेला का जन 25 फरबर 1994 को उतराखन भारत में हुआ था उर्वसी डॉटेला ने मिस्टीन इंडिया 2009, मिस्ट इंडियन प्रिंसेश 2011 और मिस्ट टुरिज्म की उन of the year 2011 की विजिता रही है इसके अलाबा उन्होंने आई एमसी मिस्ट उनिवर्स इंडिया 2012 और मिस्ट दिवा 2050 का ताज विजिता है इर्वसी डॉटेला ने 2013 में सिंग्ह साथ धी ग्रेट फिल्म से अपने बॉल हुट क्यजियर की सुछबात की थी हमेघजी नबर तरी कैटरीना काइफ बॉल हुट की सबसे खुप्सरत अक्रेश में तीसे नंबर पर आती कैट्रीना कैफ ने मल्यालम और टेलगू फिल्म के साथ साथ बॉलिवूड में नमस्ते लंदन, सिंग इस किंग, एक था टाइगर, जबता खेजान, निव ओक, जिन्दकी न मिलेगी दोबारा, बैंग बैंग, फैंटम, टाइगर जिन्दा है, जीरो और ऐसे कई बॉलिवू में से एक मानी जाती है, आलिया बट का जन 15 मार्च 1993 को बारत में हुआ था, आलिया बट ने स्टुडेंट अफ दा इयर फिल्म से बॉलिवूड में अपना डेबू किया था, इसके अलाबा उन्होंने हाई बे, टू स्टेट्स, हम्टी सर्मा की दुलनिया, सांदार, उर्त पंजाब और डियर जिन्दगी जैसे ही फिल्मों में काम किया है, आलिया बट ने जी सिने अवार्च, स्टीन अवार्च, स्टार गिल्ड्स अवार्च और फिल्म फेर अवार्च जैसे कई बड़े पुस्कार अपने नाम किया है, नमबर वन पस जाने से पहले मैं आपके बता दू कि अगर आप इस वीडियो में दी गए इंफोर्मेशन को हिंदी और इंग्लिस दोनों लैंग्मेज में टेक्स के रूप में यानि ब्लॉग आर्टिकल के रूप में पढ़ना चाहते हैं, तो मैंने अपने वेपसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पमेंट सेक्षन में दे दिया है, और आप जैसे ही उस वेपसाइट के लिंक पर क्लिक करेंगे, तो आप डारेक्ट हमाने वेपसाइट के उस पोस्ट पर पहुंच जाएंगे, जहां से आँ आशानी से इस वीडियो में दी गए इंफोर्मेशन को आर्टिकल में पर सकेंगे, और दोस्तों वीडियो खत्म होने के बाद एक बार हमाने वेपसाइट को विजिट जरूर कीजिएगा, तो शलिए, नमबर वन पर चलते हैं, नमबर वन दिपिका पादिकोन, दिपिका पादिकोन बॉलूट की सबसे खुब्सेत अक्टेस में पहले नमब परकास पादिकोन की बेटी है, डिपिका पादिकोन की पहली फिल्म ओम सांती ओम थी, जहां उन्होंने सारु खान के साथ दो किरदार निभाय थे, उन्होंने तीन फिल्म फेर पुश्खार जीते हैं, उन्होंने 2018 में बॉलूट के मसूर अभिनेता रनबीर सिंग चे साध कर दें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ही जादा मेरत लगती है, अगर आप ऐसे ही नौलिशिबल और इंफोर्मेटीब वीडियोज देखना चाहते हैं, तो हमारे चामल को सब्सक्राइब ज़रोड कर ले, उगल आइकोन को दबा दे, ताक कि हमारे आने वाली अन्य वीडियोज की नोटिफिकेशन्स सबसे पहले आपके बज़ा है, तब तक की लितना ही, फिर मिलते अगली वीडियो में, कीप लर्निंग, कीप डोईंग, थाइक फो वाचिंग